जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि वाली वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ये प्रैक्टिस सेट अपना अठारहवां है, सत्रह के पहले जो है अपलोड हो चुके हैं, तो भाई आप देखना ना भूलें। तो आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर क्या है तो देखिए, दस रूपक किस प्रकार का ग्रंथ है ये आपके लिए बताना है। चार विकल्प दिए गए हैं, आंसर बनता है अगर आपसे तो आप कमेंट में जरूर बताया करें क्या होगा इसका सही आंसर। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, दस रूपक किस प्रकार का ग्रंथ है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर विकल्प नंबर सी नाट्य संबंधी, नाट्य संबंधी आपका सही आंसर है। किस आलोचक ने आलोचना को मनोविज्ञान की शाखा कहा है, तो वह कौन से आलोचक हैं, वह आलोचक बताना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है अपना यहाँ पर, और इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर दो का विकल्प नंबर डी रिचर्ड्स, रिचर्ड्स आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, हिंदी नवरत्न का रचना काल क्या है। हिंदी नवरत्न का रचना काल आपके लिए यहाँ पर बताना है। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आपका जो सही आंसर है हिंदी नवरत्न का रचना काल, तो राइट आंसर है उन्नीस सौ सत्रह। उन्नीस सौ सत्रह आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, तो क्वेश्चन नंबर चार आपसे यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया, हिंदी में प्रचलित बारह मासा सबसे पहले किस कृति में मिलता है। ये जो बारह मासा है ये सबसे पहले किस कृति में मिलता है, क्वेश्चन नंबर चार। चार विकल्प दिए गए हैं आपके यहाँ पर और आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर डी यानी कि संदेश रासक आपका सही आंसर है। संदेश रासक आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही, संदेश रासक जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, रामकथा उत्पत्ति और विकास के लेखक कौन है। इसके लेखक आपके लिए यहाँ पर बताना है, लेखक कौन है। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पाँच का जो राइट आंसर है वह विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है, कोमिल बुलके आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, क्या है अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः यहाँ पर देखिए, फागू की भीड़ अभिरन में गही, गोविंद ले गई भीतर गोरी, इसके जो रचनाकार हैं वह कौन है। क्वेश्चन नंबर छः है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर डी यानी कि इसके जो रचनाकार हैं वह पद्माकर हैं। पद्माकर आपका यहाँ पर सही आंसर है। दिनकर को किस रचना पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, क्वेश्चन नंबर सात का सही आंसर, दिनकर को किस रचना पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, हुंकार, रेणुका, समाधानी, उर्वशी। तो क्वेश्चन नंबर सात का आपका जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर डी यानी कि उर्वशी आपका यहाँ पर सही आंसर है उर्वशी। अगला क्वेश्चन क्या है, सैरंध्री के रचनाकार कौन है, सिया रामशरण गुप्त, मैथिली शरण गुप्त, माखनलाल चतुर्वेदी, नरेश वर्मा। क्वेश्चन नंबर आठ है, आठ का सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि मैथिली शरण गुप्त। मैथिली शरण गुप्त आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, प्रसाद की गीत कला का उत्कृष्ट रूप किस संकलन में दिखाई देता है, किस संकलन में दिखाई देता है ये बताना है क्वेश्चन नंबर नौ में।
तो नौ का सही आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि लहर। प्रसाद की गीत कला का उत्कृष्ट रूप किस संकलन में दिखाई देता है? तो लहर आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्या भिखारी ठाकुर का विदेशिया है? ये क्या है? लोकगीत, लोककथा, लोकनाट्य या लोकनाटक या लोकगाथा। क्वेश्चन नंबर दस है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और लोक नाटक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। लोक नाटक आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही। इनमें से पुरानी कहानी कौन सी है? पुरानी कहानी कौन सी है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक, रानी केतकी की कहानी। रानी केतकी की कहानी सही आंसर है। कौन सी पारसी कहानी, पारसी नाटक का नहीं है? कौन पारसी नाटककार नहीं है पूछा है आपसे क्वेश्चन नंबर बारह में। तो बारह का आपका जो सही आंसर है भाई क्या है? तो बारह का C right answer Vipin Kumar Agarwal. Vipin Kumar Agarwal आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, केदारनाथ अग्रवाल की प्रसिद्ध कविताएं मांझी ना बजाओ बंसी और बसंती हवा किस काव्य संकलन में है? युग की गंगा या गुल मेहंदी, फूल नहीं रंग बोलते हैं, नींद के बादल। तो आपका तेरह का सही आंसर है विकल्प नंबर सी, फूल नहीं रंग बोलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? देखिए, ये शहर अब भी संभावना है किसकी रचना है? शहर अब भी संभावना है, इस जो रचना है ये है किसकी? अशोक वाजपेयी। अशोक वाजपेयी आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सुमित्रानंदन पंत को किस कृति के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? ये आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था तो किस कृति के लिए मिला था सुमित्रानंदन पंत के लिए? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर पंद्रह का डी, चिदम्बरा। चिदम्बरा आपका सही आंसर है। वैदिक काल के वातावरण को आधार बनाकर लिखा गया वृंदावन लाल वर्मा का उपन्यास जो है वह कौन सा है? क्वेश्चन नंबर सोलह, वैदिक काल के वातावरण को आधार बनाकर लिखा गया वृंदावन लाल वर्मा का उपन्यास है, तो आपका सही आंसर है क्या है? भुवन विक्रम। भुवन विक्रम आपका सही आंसर है। कौन सा रचना भारत पाकिस्तान से संबंधित नहीं है? कौन सी रचना बताना है? कौन सी रचना भारत पाकिस्तान से संबंधित नहीं है? तो आपका सही आंसर है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सत्रह का क्या है राइट आंसर? सत्रह का राइट आंसर बी, बलचनमा। बलचनमा आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पेपर वेट कृति में इन दो विधाओं की रचना संग्रहित है, कौन कौन सी दो विधाएं बताइए। क्वेश्चन नंबर अठारह, अठारह का सही आंसर बताना है, तो आपका सही आंसर विकल्प नंबर डी, कहानी और नाटक आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, प्राकृत पिंगलम के आधार पर शुक्ल ने किस रासो ग्रंथ की कल्पना की है? बीसलदेव रासो, कुमार रासो, हम्मीर रासो, विजयपाल रासो। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीस का सही आंसर है आपका सी, यानी कि हम्मीर रासो आपका सही आंसर यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए यहाँ पर आपका जो अगला क्वेश्चन पूछा गया है वह आपका इस प्रकार यहाँ पर दिया गया है। हेम सिद्ध शब्दानुशासन में, शब्दानुशासन में किन भाषाओं का समावेश है? हेम सिद्ध शब्दानुशासन में किन, किन भाषाओं का समावेश है? क्वेश्चन नंबर बीस का राइट आंसर आपका यहाँ पर जो है वह डी राइट आंसर है, संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश। अगला क्वेश्चन क्या है, किस ग्रंथ के आधार पर अपभ्रंश काव्य को दूहा विद्या विधा कहा जाने लगा? तो किस ग्रंथ के आधार पर अपभ्रंश काव्य को दूहा विधा कहा जाने लगा? तो क्वेश्चन नंबर 21 का सही आंसर सी यानी कि प्रबंध चिंतामणि। प्रबंध चिंतामणि आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अपभ्रंश भाषा में दोहा काव्य का आरंभ कब से माना गया? अपभ्रंश भाषा में दोहा काव्य का जो आरंभ माना गया कब से माना गया? जो हिंदू से या रामसिंह से, धनपाल से या लक्ष्मीधर से? बाईस का सही आंसर विकल्प नंबर एक जो हिंदू से आपका सही आंसर है। प्राचीनतम रस, प्राचीनतम रास काव्य ग्रंथ कौन सा है? तो ये आपके लिए बताना है, रास काव्य ग्रंथ पूछा है आपसे। क्वेश्चन नंबर तेईस का राइट आंसर है विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर है, रिपुदारण रास आपका यहाँ पर सही आंसर है। ईसुरी किस लोक विधा के लिए व्याख्यात है? ईसुरी बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो आपका सही आंसर है चौबीस का विकल्प नंबर यहाँ पर एक यानी कि फाग, फाग आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, आदिकाल में चरित काव्य सर्वाधिक किस साहित्य में लिखे गए हैं? सिद्ध साहित्य, रासु साहित्य, जैन साहित्य या नाथ साहित्य? क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और पच्चीस का सही आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि जैन साहित्य आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, नानक देव जी के पदों को गुरु ग्रंथ साहिब के किस प्रकरण में संकलित किया गया है? तो किस प्रकरण में संकलित किया गया है? तो आपका सही आंसर है छब्बीस का विकल्प नंबर डी यानी कि महिला, महिला आपका सही आंसर है, महिला, महिला आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सूरती से आश्रय है उन्माद, विरक्ति, ध्यान या आनंद का अनुभव। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, सत्ताईस का सही आंसर बताना है। तो सत्ताईस का आपका जो सही आंसर है डी राइट आंसर है, आनंद का अनुभव आपका यहाँ पर सही आंसर है। ए, अगला क्वेश्चन है, नीरति से आश्रय क्या है? नीरति, नीरति से आश्रय बताना है तो क्या है इससे आश्रय? तो क्वेश्चन नंबर 28 का जो सही आंसर है वह है आपका 28 का विकल्प नंबर डी यानी कि जगत प्रापंच से विरक्ति, विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर है। कवि परिचय के रचयिता कौन है? धर्मदास, अनंतदास, नाभादास, गोकुल नाथ। तो क्वेश्चन नंबर उनतीस है, उनतीस का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर बी यानी कि अनंत दास आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, कबीर को बिना महाकाव्य लिखे किसने महाकवि माना है? ये आपके लिए बताना है क्वेश्चन नंबर तीस का सही आंसर। कबीर को बिना महाकाव्य लिखे किसने महाकवि माना है? तो तीस का सही आंसर है आपका विकल्प number D Ramswaroop Chaturvedi. Ramswaroop Chaturvedi right answer है। अगला क्वेश्चन है, दादू दयाल की शिष्य परंपरा के किस संत ने सन, सतनामी संप्रदाय चलाया? तो जो सतनामी संप्रदाय है ये किसने चलाया, ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर डी यानी कि जगजीवन दास आपका यहाँ पर सही आंसर है। ज्ञान समुद्र और सुंदर विलास की रचयिता कौन है? सुंदर दास, दादू दयाल, नारायण दास, जग, जगजीवन दास। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, सुंदरदास आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, असाहित्यकृत हंसावली का रचना स्रोत क्या है? ये आपके लिए बताना है तैतीस का सही आंसर। असाहित्यकृत हंसावली का रचना स्रोत क्या है? तो तैतीस का सही आंसर आपका विकल्प नंबर डी विक्रम बेताल की कथा। विक्रम बेताल की कथा आपका सही आंसर है। सूफी साधकों में महिला संत हैं कमाली या नफीसा या रंगे रंग रेजिन या राबिया। तो आपका सही आंसर है चौंतीस का विकल्प नंबर डी राबिया। राबिया आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, तुलसी चरित्र के रचनाकार हैं नाभादास, रघुवर दास, नंददास, सीतादास। तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, पैंतीस का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर बी रघुवर दास आपका यहाँ पर सही आंसर है। तुलसीदास को चलता फिरता तुलसी तरु किसने कहा है? ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन नंबर छत्तीस। तो तुलसीदास को चलता फिरता तुलसी तरु जो कहा है तो वह किसने कहा है? राइट आंसर है विकल्प नंबर डी मधुसूदन सरस्वती। मधुसूदन सरस्वती आपका सही आंसर है। राम की भावना किस पुराण में मानी गई है? भागवत पुराण, वायु पुराण, अग्नि पुराण या हरिवंश पुराण। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, सैंतीस का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर यहाँ पर बी यानी कि वायु पुराण आपका सही आंसर है। सीतायन के रचयिता कौन है? राम सिया सॉरी रामप्रिया शरण दास या राधेश्याम या जीवाराम या रामचरण दास। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर अड़तीस, अड़तीस का जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर एक रामप्रिया शरण दास आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, केशवकृत रामचंद्रिका के कितने विभक्त हैं, ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, रामचंद्रिका को बताना है, तो आपका सही आंसर उनतालीस का विकल्प नंबर डी यानी कि ये आपका उनतालीस प्रकाश आपका सही आंसर है, उनतालीस प्रकाश आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है, तो चालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, कवि प्रिया में विवेचन हुआ छंद का, रस का, गुण का या अलंकार। क्वेश्चन नंबर चालीस, चालीस का राइट आंसर बताना है, तो अलंकार का आपका यहाँ पर सही आंसर है, अलंकार का आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, रामचंद्रिका के कथानक का आधार क्या है? क्वेश्चन नंबर इकतालीस का सही आंसर बताना है। इकतालीस का राइट आंसर क्या है, तो विकल्प नंबर डी राइट आंसर है, यानी कि वाल्मीकि रामायण आपका सही आंसर है। केशव की शांत रस प्रधान रचना का नाम बताना है, विज्ञान गीता, जहांगीर जस चंद्रिका, नक्शक या छंदमाला। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, बयालीस का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक यानी कि विज्ञान गीता आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, वल्लभ संप्रदाय किसके लिए प्रसिद्ध है? कथा साहित्य, नीति साहित्य, नाट्य साहित्य, वार्ता साहित्य। क्वेश्चन नंबर तैतालीस का सही आंसर बताना है, तो आपका डी राइट आंसर वार्ता साहित्य आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर डी। अगला क्वेश्चन क्या है, सूरदास के अतिरिक्त दूसरे संगीतज्ञ थे चीत स्वामी, गोविंद स्वामी, नंददास, चतुर्भुजदास। क्वेश्चन नंबर चवालीस, चवालीस का राइट आंसर है गोविंद स्वामी आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। अष्टछाप के कवियों में काव्य शास्त्री है, तो अष्ट अष्टछाप के कवियों में काव्य शास्त्री है कुंभनदास, परमानंद दास, नंददास, कृष्णदास। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, पैंतालीस का सही आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि नंददास आपका यहाँ पर सही आंसर है। सूर के बाद वात्सल्य का सर्वश्रेष्ठ वर्णन किस अष्टछाप कवि ने किया है? तो छियालीस का सही आंसर जो है आपका यहाँ पर वह है आपका छियालीस का सी यानी कि परमानंद दास आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है सूरदास का द्वितीय भ्रमर गीत कितने पदों का है? तो ये आपके लिए सैंतालीस का सही आंसर बताना है। तो सैंतालीस का राइट आंसर है विकल्प नंबर डी यानी कि एक, एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, सूरदास ने कितने भ्रमर गीतों की रचना की है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर है अड़तालीस आपका, और अड़तालीस का सही आंसर तीन चार पाँच एक, तो अड़तालीस का विकल्प नंबर एक यानी कि तीन, तीन भ्रमर गीतों की रचना की है सूरदास जी ने। अगला क्वेश्चन क्या है, सूर का वह भ्रमर गीत जो दोहा चौपाई छंद में है, दोहा चौपाई छंद छंद में जो है वह कौन सा है? द्वितीय, तृतीय, प्रथम या ये सभी। उनचास का आपका सी राइट आंसर है यानी कि प्रथम आपका यहाँ पर सही आंसर, प्रथम राइट आंसर बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है सूरदास का कौन सा भ्रमर गीत श्रीमद् भागवत का अनुवाद कहा जाता है? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या ये सभी। तो ये आपके लिए बताना, पहला, दूसरा या तीसरा या ये सभी। तो आपका सही आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि ये पहला, प्रथम, प्रथम आपका सही आंसर सूरदास जी का प्रथम भ्रमर गीत जो है श्रीमद् भागवत का अनुवाद कहा जाता है। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में आप जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।